अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक है, उर्दू की क्लास में आपको बहुत बहुत खुशामदीद। क्या बात है, घबरा क्यों गए हो? उर्दू की क्लास है, इतने परेशान लग रहे हो जैसे पता नहीं क्या हो गया। क्या एग्जाम आने वाले हैं, तैयारी नहीं है एग्जाम की, और और उर्दू के पेपर से सबसे ज्यादा डर लगता है। क्यों? इसलिए कि पहले सारे साइंसेस को पढ़ते रहे हो, फिजिक्स को पढ़ा, केमिस्ट्री को पढ़ा, ठीक है, और उर्दू के पेपर को टाइम नहीं दिया। अब अब सूरत हाल ये है कि उर्दू का पेपर सर पे खड़ा है और हम परेशान हैं कि क्या करें। बहुत सारे सवाल एकदम से जहन में आ गए हैं कि जवाब कैसे लिखेंगे, पर्चे की पेशकश प्रेजेंटेशन कैसी होनी चाहिए, मुकर्ररा वक्त तक पर्चा कैसे हल किया जाए, और फिर कौन सा सवाल पहले करें, किस सवाल को कितना लंबा लिखना है, कौन सा जवाब कितना लंबा लिखना है, और ज्यादा से ज्यादा नंबर कैसे लिए जाएं। बहुत सारे सवाल हैं आपके जहन में। तो बेटा आज पहले इन सारे सवालात का जवाब आपको मिल जाना चाहिए, ठीक है। आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी जब ये वीडियो देखेंगे। आपको पता चलेगा कि पर्चा कैसे करते हैं, उर्दू का पर्चा कितने नंबर का होता है, उसमें मैक्सिमम नंबर कैसे लिए जा सकते हैं, उसकी प्रेजेंटेशन कैसे बेहतर हो सकती है, कौन से सवाल को कितना वक्त देना चाहिए, और तीन घंटे के अंदर पूरा पर्चा कैसे करना चाहिए। बेटा उर्दू का पर्चा आपका कुल सौ नंबर होते हैं, ठीक है, सौ नंबर, और उसके लिए वक्त होता है आपके पास तीन घंटे, ठीक है। और नंबरों की तकसीम आपके सामने लिखे हुए कि कितने, कौन से सवाल के लिए कितना नंबर। मारूजी सवाल एम सी क्यूज की सूरत में होता है, बीस नंबर का सवाल है। तो बेटा मैं आज आप लोगों को टारगेट दे रही हूँ कि इस सारे पेपर को आपने मैक्सिमम कितने नंबर के लिए तैयार करना है। क्यों? इसलिए कि जब इंसान अपने लिए कोई टारगेट सेट कर लेता है ना, ठीक है, तो निशाना बांधना जरा आसान हो जाता है, ठीक है। और अगर अगर बस यही हो कि बस पेपर कर लिया है, ये ज़हन में ना हो कि हम मैक्सिमम कितने नंबर ले सकते हैं, तो फिर आप जब इसका मतलब है कि आपने अपनी मंजिल का तयन ही नहीं किया तो सफर कहाँ से शुरू करेंगे, ठीक है। तो अभी से पाँव के छाले ना देखो, अभी यारो सफर की इब्तदा है। तो सफर की इब्तदा में मैं आप लोगों को एक टारगेट दे रही हूं कि कैसे आप लोगों ने अपने नंबर मैक्सिमम लेवल तक लेके जाने हैं और किस तरह बच्चे मैक्सिमम नंबर तक अपने नंबर लेकर जा चुके हैं आज से पहले, ठीक है जी। तो मारूजी सवाल एम सी क्यूज पर मुश्तमिल होता है, बीस नंबर इसके होते हैं और बीस में से बीस मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि इसमें से एक नंबर नहीं कटवाना। तवज्जो से वीडियोस देखोगे, तवज्जो से मेरी बात सारी सुनोगे, तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता कि एक भी नंबर कट जाए। उसके बाद हिस्सा नज्म आपका जो है वो वो अशार की तशरीह, दो अशार की तशरीह पर मुश्तमिल होता है। दस नंबर का ये सवाल है, जैसे मैं आप लोगों को बताऊंगी आपने उसको नौ नंबरों के लिए तैयार कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद गजल का सवाल है, इसके लिए भी मैं आपको कहती हूँ कि आप मिनिमम आठ नंबर इसके रख लो, चलो क्यों? गजल का मैं बता, बाद में बताऊंगी नंबर क्यों कट जाते हैं, ठीक है। आठ नंबर इसके लिए रख लो। इक्तबास की तशरीह के लिए पंद्रह नंबर का सवाल है, आपने तेरह नंबर इसमें अपना टारगेट सेट कर लेना कि इतने नंबर हासिल करने हैं। सबक का खुलासा दस नंबर का सवाल है, इसमें आपने बेटा नौ नंबर हासिल करने हैं मैक्सिमम। नज्म का खुलासा पांच नंबर का सवाल है, इसमें चार नंबर आप लोगों ने हासिल करने हैं। फिर मुकालमा या रुदात का सवाल, इसमें भी आपने नौ नंबर ले लेने हैं, ठीक है। दरखास्त का सवाल नौ नंबर, तलखीस का सवाल आठ नंबर, ये आप अपने ज़हन में रख लो, ठीक है। अब टोटल कर लो कितने हो गए हैं, नाइंटी के पास पास पहुंच गए होंगे। बस अपने ज़हन में तुम लोगों ने एक बात रखनी है कि अस्सी से ऊपर जाना चाहिए मार्क्स, ठीक है, और बानवे तक तुम लोग आसानी से पहुंच सकते हो, ठीक है। अगर आपने अस्सी नंबर से लेकर, मतलब सौ में से अस्सी नंबरों से ऊपर चले गए हैं और बानवे तक आप नंबर ले गए हैं, तो भाई तुमने उर्दू में मार्का मार ली है। ये मार्का कैसे मारा जाएगा अब मैं आप लोगों को बताती हूँ। अच्छा जी, आप सबसे पहले जहन में हो कि जब आपका पर्चा सामने आया तो आपके जहन जहन ये क्लियर होना चाहिए कि सबसे पहले सवाल कौन सा हल किया जाए, ठीक है। सवाल का जवाब बेटा वो लिखो जो कि मुख्तसर हो, मुख्तसर हो और बहुत अच्छे तरीके से आपने तैयार किया हो। और मैं हमेशा बच्चों को सजेस्ट करती हूँ कि आपकी किताब का, आपके मतलब क्वेश्चन पेपर का जो सवाल नंबर पांच होता है ना, नज्म का खुलासा, उसको सबसे पहले करना चाहिए, ठीक है। उसका तरीकाकार मैं आप लोगों को बता दूंगी कि कैसे नज्म का खुलासा लिखा जाता है, ठीक है। सबसे पहले आपने नज्म का खुलासा लिखना है, छोटा भी होता है और मतलब ये है कि एक पैराग्राफ में लिखा गया होता है, और आमतौर पर क्या होता है कि आपने पहले से इसको याद किया होता है, ठीक है। और अब चूंकि आप लोगों का स्मार्ट सिलेबस चल रहा है, स्मार्ट हो गया ना, थोड़ा सा कम हो गया सिलेबस, सिक्सटी परसेंट सिलेबस है आपका सारा, तो उसमें से नज्में भी तो कम हो गई हैं, ठीक है। जो जो गिनी चुनी नज्में हैं उनके खुलासे याद करना इतना कोई मुश्किल काम नहीं होगा, ठीक है। वो खुलासे खुलासा आपने तैयार करना है और उसको सबसे पहले लिखना है। दूसरे नंबर पर आप सबक का खुलासा लिखेंगे, सबक का खुलासा दूसरे नंबर पर लिखेंगे, लेकिन क्वेश्चन पेपर के ऊपर आपने सवाल नंबर वही लिखना है जो कि आपके आ, पेपर के ऊपर मौजूद है, ठीक है। आंसर शीट के ऊपर आपने सवाल नंबर चार ही लिखना है। बेशक आप इसको सवाल नंबर एक लिख रहे हैं, सवाल नंबर एक के तौर पर लिख रहे हैं, वैसे ये सवाल नंबर एक भी नहीं इसलिए कि एम सी क्यूज आप पहले हल कर चुके होते हैं, ठीक है। आप बेशक इसको सवाल नंबर एक के तौर पर लिख रहे हैं, लेकिन आपके आंसर शीट के ऊपर इससे सवाल नंबर पांच लिखा जाना चाहिए। क्यों? इसलिए कि आपके सवालिया पर्चे के ऊपर ये सवाल नंबर पांच ही है।
उसके बाद आपने दरखास्त नवीसी का सवाल करना है, ठीक है। दरखास्त नवीसी का सवाल करने के बाद, अच्छा जब तक स्मार्ट सिलेबस नहीं था तब आपका दरखास्त के साथ एक और भी क्वेश्चन हुआ करता था रसीद निगारी का, ठीक है। तो वो रसीद चूंकि अब नहीं है तो सिर्फ आपके पास कोई ग्यारह के करीब दरखास्तें हैं, उनको अच्छे तरीके से तैयार कर लो और उनकी उनके वो जो है पैटर्न अच्छी तरह तैयार कर लो, तो ये सवाल आपका बहुत अच्छा रेडी हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद तलखीस का सवाल जो सबसे ज्यादा बच्चों को मुश्किल लगता है, क्यों? इसलिए कि एक अनसिन पैसेज है और उसका आपने प्रेसी करनी है, उसको छोटा करके लिखना है, ठीक है। तो ये अगर वीडियोस देखोगे ना मेरी तो आप लोगों को बड़े अच्छे तरीके से अंदाजा हो जाएगा कि ये सबसे मजे का सवाल है। वो इस तरह से कि बेटा पूरे सबक के अंदर ये वाहिद आपका क्वेश्चन है जिसमें से आपको लर्निंग की जरूरत नहीं पड़ती, याद नहीं करना पड़ता, बस आप पेपर खोलेंगे आपके सामने ये क्वेश्चन आया हुआ है और आप इसको हल कर लेंगे, ठीक है। तो ये सबसे मजे का सवाल है। फिर एंड भी आपने करनी है तशरीहात, ठीक है। और तशरीहात में भी सबसे पहले इक्तबास की तशरीह करनी है, क्यों? इसी के ये सबसे आपके ज्यादा मार्क्स कैरी करती है, पंद्रह नंबर का सवाल है। फिर उसके बाद आपने नज्म की तशरीह करनी है, ठीक है, और आखिर में आपने गजल की तशरीह करनी है, ठीक है। गजल की तशरीह सबसे आखिर में करने की वजह क्या है, इसकी भी एक मैं लॉजिक आपको बता देती हूँ बेटा। ये आपका तीन नंबर का सवाल होता है, मतलब तीन अशार की तशरीह आपने करनी है, ठीक है। शायर का नाम लिखा, एक नंबर आपको मिल गया, ठीक है। तो एक शेर की तशरीह कर ली, दो की कर ली। जो बच्चे बड़े स्लो राइटर है, जिनको लगता है कि हम तीन घंटे में पेपर पूरा कर ही नहीं सकते, तो कम अज कम मैं ये समझती हूँ कि अगर आप एक शेर की भी तशरीह अव्वल तो नहीं छोड़नी, ठीक है, लेकिन अगर टाइम खत्म हो गया तो सिर्फ एक शेर की तशरीह रह भी गई तो आपने लॉस किए अपने, मतलब खो दिए नंबर सिर्फ तीन, ठीक है। तो इसीलिए मैं चाहती हूं कि आप सबसे आखिर में गजल का सवाल करें, ताकि खुदा ना खास्ता अगर टाइम मैनेज करने का थोड़ा सा कोई इश्यू हो जाता है तो सिर्फ ये गजल की तशरीह में ही आपका ये मामला खराब हो, ये सिर्फ तीन नंबर की तशरीह है एक, ठीक है। तो इसमें आपकी बचत हो जाएगी, बजाय इसके कि आपने दस नंबर का कोई सवाल शुरू किया हुआ है और उसको अधूरा छोड़ देते हैं और आपसे एग्जामिनर पेपर ऐसे करके छीन लेता है, ठीक है। अव्वल तो मेरी अगर बातों पे अमल करोगे ना तो इसकी नौबत कभी भी नहीं आएगी, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि तीन घंटे का आपका पेपर है, उसको आपने किस तरीके से अपने टाइम को मैनेज करना है कि पूरा पर्चा बर वक्त मुकम्मल हो जाए। तीन घंटे में आपके पास बेटा कुल मिनट होते हैं एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी मिनट है, उनको मैंने यहाँ पर डिवाइड किया हुआ है। उसको ज़हन में रखो कि आपका कसीरुल इंतखाबी सवालात का का जो सिलसिला है, ठीक है, एम सी क्यूज जो आप लोगों ने करने हैं वो बीस मिनट, क्यों बीस एम सी क्यू बीस मिनट में होंगे, ये बीस मिनट पूरे ही लगते होते हैं, क्यों? इसलिए कि बोर्ड में तो आपको इसके बाद पेपर मिलना शुरू होता है। अच्छा, फिर उसके बाद नज्म का खुलासा जो है ना, मेरा ख्याल है कि अगर वो छोटी सी नज्म कोई आ गई हुई है ना, हमद आ गई है, नात आ गई है, जिसके आठ आठ शेर हैं सारे, ठीक है, तो छह सात शेर हैं, ठीक है, उसको तो आप आराम से बस पांच से सात मिनट में कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई लंबी नज्म आ गई है, जैसे खिताब बा जवानान इस्लाम अगर आ गया तो फिर वो लंबी नज्म है, तो उसको आप दस मिनट दस मिनट से ज्यादा वक्त आपने इसके लिए नहीं लगाना, ठीक है। ये हाथ में घड़ी पकड़ के रखनी है, ठीक है, सामने अपनी घड़ी रखो। और मजे की बात बताऊं, घड़ी का टाइम हमेशा पांच मिनट आगे रखना, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप बर वक्त अपना क्वेश्चन करने के काबिल हो जाएंगे। फिर उसके बाद आपने सबक का खुलासा लिखना है और उसको पंद्रह मिनट के अंदर अंदर लिखना है, पंद्रह मिनट से ज्यादा वक्त कभी भी नहीं लगाना। फिर दरखास्त का सवाल, ये भी पंद्रह मिनट में हो जाना चाहिए, ठीक है, एक सफे से लंबी दरखास्त नहीं लिखी जाती, आपने पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ये क्वेश्चन करना है। बल्कि मैं आपको बताती हूँ कि अक्सर बच्चे जो हैं इसको दस मिनट में कर लेते हैं, ठीक है, एक सफा लिखना होता है, दस मिनट कोई बड़ा वक्त नहीं है, आप दस मिनट के अंदर अंदर करें और वो पांच मिनट कहीं और सेव करें, लेकिन फिर भी चलो पंद्रह मिनट दे दिया आपको। अच्छा जी, मुकालमा और रुदात का सवाल, ठीक है, इसको आपने बीस मिनट के अंदर अंदर करना है, ठीक है, बीस मिनट से ज्यादा वक्त इसके लिए आप नहीं लगाएंगे। फिर तलखीस का सवाल, ये भी बीस मिनट में किया जाएगा, क्यों? अनसीन होती है, वैसे तो इतना सा लिखना होता है, तीन लाइनें लिखनी होती हैं सारी, लेकिन क्या है कि आपका वो जो है ये तलखीस का सवाल, वो आप पहली बार देख रहे होते हैं, अनसीन होता है, दो तीन दफा तो उसको रीडिंग करनी पड़ती है ना, तो इसीलिए वक्त लग जाता है, तो कोई हर्ज नहीं है, बीस मिनट लगाओ, इससे ज्यादा वक्त नहीं होना चाहिए। इक्तबास की तशरीह पंद्रह नंबर की होती है, आपने इसको पच्चीस मिनट में पूरा करना है, ठीक है, पच्चीस मिनट से ज्यादा वक्त इसके लिए नहीं लगेगा। और फिर आ जाता है नज्मों और गजलों की तशरीह, हर शेर की तशरीह के लिए आपने दस मिनट का वक्त लगाना है, ठीक है, हर शेर की तशरीह के लिए दस मिनट का वक्त आप लेंगे, इससे ज्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए, ठीक है। टोटल पचास मिनट समझ लो आपके जो हैं दो नज्मों की तशरीह के लिए बीस मिनट, ठीक है, और तीन गजलों की तशरीह के लिए वो जो तीन अशार की तशरीह है, ठीक है, तीस मिनट इसके लग जाएंगे। क्लियर हो गई ये बात? तो अब अगर ये सारे मिनट कैलकुलेट करोगे ना तो मेरा जो हिसाब बन रहा है एक सौ पचहत्तर मिनट बन रहे हैं, ठीक है। और वो जो पांच मिनट बचे हैं ना, वो मैं आप लोगों को बता दूं, जब वो इन्विजिलेटर आपको पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर रहा होगा ना, तो पांच मिनट वो लगा देगा, उसने खींचने की करनी है पेपर, ठीक है। और उसने ये नहीं कहना कि मैंने जब आखिरी बच्चे को पेपर दे दिया उसके बाद मैं टाइम कैलकुलेट कर रहा हूं, उसने टाइम कैलकुलेशन शुरू कर देनी है जब वो पहले बच्चे को पर्चा दे चुका है, और हॉल में अगर पचास बच्चा बैठा हुआ है तो ज्यादा वक्त भी लग सकता है, ठीक है। तो ये आपने मार्जिन रखना है, पांच सात मिनट पहले कोशिश करें पर्चा पूरा कर लिया जाए। क्लियर हो गई ये बात? यहां तक सारी बातें समझ में आ गई हैं, कोई मसला नहीं है? चलो बस ठीक है। अब करना क्या है कि तुम लोगों ने स्टॉप वॉच हाथ में पकड़नी है और जो मैंने आपको टाइम की कैलकुलेशन बताई है ना, इसके मुताबिक आपने लिख लिख कर सवाल हल करने की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। वरना टेस्ट जो है वो दे रहे होते हो, उस दौरान में भी आप लोगों ने बेटा कोई एक मिनट ज्यादा नहीं करना। अपने आप को खुद जो है टाइम मतलब घड़ी की सुइयों के साथ चलाने की आदत बना लोगे, ठीक है, तो यकीन करो कभी भी कोई बच्चा ये कंप्लेंट नहीं करेगा कि मुझे पर्चा आता था और मैं पूरा कर नहीं पाया, ठीक है। बात समझ आ गई है? Very good. चले जी, अगले लेक्चर में मजीद बातें डिस्कस करेंगे, आपके मजीद सवालात का जवाब आपको दिया जाएगा और इंशाअल्लाह ताला इस सिलसिले की सारी वीडियोस खत्म होने तक आपके जहनों पे छाई हुई सारी की सारी धुंध छट जाएगी और ऐसा लगेगा कि जैसे सूरज नए सिरे से तुलू हो गया है और आप उर्दू का पर्चा हल करने के लिए तैयार हो चुके हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा बेटा। अल्लाह हाफिज।